हेलो एवरीवन, आज हम बात करने वाले हैं non props data in Vue JS 3 के बारे में। सो, देखो, दो तरीके के डाटा पास कर सकते हैं हम हमारे कंपोनेंट्स के अंदर। बेसिकली मैं बात कर रहा हूँ कि एक कंपोनेंट से जब दूसरे कंपोनेंट में डाटा ट्रांसफर करते हैं तो कौन कौन से तरीके का हो सकता है। एक हो सकता है प्रोप्स, एक होता है Non-Props. दोनों में क्या डिफरेंस है इस वीडियो में आपको पता चल जाएगा। सारी वीडियो के पहले पॉइंट्स देख लेते हैं। एक Child Component बनाएंगे, उसके अंदर हम पास करेंगे Non-Props Data. और यहाँ पे मैं आपको ये बताऊंगा कि Props Data क्या होता है, Non-Props Data क्या होता है और दोनों में क्या डिफरेंस होता है। और एक Interview Question भी हमारा क्लियर करेंगे इस वीडियो के अंदर। एक नहीं दो तीन Interview Question आ जाएंगे और पहला तो क्वेश्चन यही बन जाएगा कि Non-Props Data होता क्या है। अच्छा, वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक इन्फॉर्मेशन आपको दे देता हूं मैं। अगर आप लोग प्लान कर रहे हो डोमेन नेम या फिर होस्टिंग परचेज करने का, तो परचेज करो with domain racer. Multiple benefits हैं इनकी। होस्टिंग जस्ट फिफ्टी नाइन रुपीज से स्टार्ट हो जाती है और इनके पास वेरियस ऑप्शन है होस्टिंग के। शेयर्ड होस्टिंग है, रीसेलर होस्टिंग है, वीपीएस होस्टिंग है और इनके पास एक फ्री वेबसाइट बिल्डर टूल भी है जो आपको मिलेगा फ्री ऑफ कॉस्ट। इसकी हेल्प से आप लोग एक वेबसाइट बना सकते हो बिना कोई भी कोडिंग करे। आपको कुछ भी नहीं कोड करना, आपकी वेबसाइट कंप्लीट कंप्लीटली रेडी हो जाएगी इस टूल की हेल्प से। ठीक है, ये ड्रैग एंड ड्रॉप, आप इस ये समझ लो कि जैसा एक मेल आईडी हैंडल कर रहे हो, इतना ईजी होता है ये। ऑलराइट, अब आते हैं हमारी वीडियो के पास वापस। सो, सबसे पहले मैं कंपोनेंट बनाता हूँ। अच्छा, मैं कंपोनेंट क्यों बना रहा हूँ? बिकॉज जब हम डाटा की बात करते हैं प्रोप्स और नॉन Non-Props, तो उसका मतलब होता है कि एक कंपोनेंट से दूसरे कंपोनेंट में डाटा को ट्रांसफर करते हैं। Props कंपोनेंट में क्या होता है कि जब हम डाटा को सेंड करते हैं वो आ, एक तो डायनेमिक होता है, कंप्लीटली डायनेमिक होता है। डायनेमिक Non-Props भी हो सकता है, बट बेसिकली जब भी हम लोग डायनेमिक डाटा यूज करते हैं तो वो हमारे प्रोप्स वाला डाटा होता है। आपको बताऊंगा रीजन सब तरीके से, बट पहले डेफिनेशन थोड़ी समझ लो। उसके बाद में जब भी हम कोई Props Data यूज करते हैं तो हमें उसका टाइप डिफाइन करना पड़ता है। यही मैं आपको करके दिखाऊंगा, बट Non-Props का हमें टाइप डिफाइन नहीं करना पड़ता, स्टैटिक डाटा होता है और बहुत ही रेयरली यूज भी होता है, बट इंपॉर्टेंट है बिकॉज जब इसकी जरूरत पड़ती है ना तो आपके पास कोई ऑप्शन भी नहीं होता। सो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं कंपोनेंट बनाता हूँ, इसका नाम मैं नाम रखता हूँ यहाँ पे यूजर डॉट व्यू। ठीक है, टेम्पलेट बनाएंगे, टेम्पलेट को क्लोज करेंगे, स्क्रिप्ट टैग बनाएंगे, स्क्रिप्ट टैग को क्लोज करेंगे। परफेक्ट, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, एक डिव बनाता हूँ, एक डिव को क्लोज करता हूँ और यहाँ पे मैं कुछ एच थ्री टैग्स लेता हूँ। लेट से मैंने एच थ्री एक लिया, इसको मैंने क्लोज करा और मैंने यहाँ पे यूजर का नाम लिख दिया, लेट से पीटर। सेकंड में यहाँ पे लिख देता हूँ let say Bruce and third one let say Anil. ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, सब कुछ ईजी है, इतना हमें पता है। अब हम क्या कर सकते हैं, स्क्रिप्ट के अंदर इसको एक्सपोर्ट कर सकते हैं, एक्सपोर्ट डिफॉल्ट, और इसका हम नाम भी यहाँ पे डिफाइन कर देते हैं। इसका नाम हम यहाँ पे ले सकते हैं यूजर। ठीक है, अभी भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब इसको हम यहाँ पे एक्सपोर्ट, यहाँ पे हमने एक्सपोर्ट कर दिया था बेसिकली, और यहाँ से हम इसको इंपोर्ट करेंगे। ठीक है, यहाँ पे लिखता हूँ इंपोर्ट User from user dot view, simple है। देखो जो भी हम लोग कंपोनेंट इंपोर्ट करते हैं उसको रजिस्टर भी करना होता है, तो यहाँ पे लिखेंगे कंपोनेंट्स और यहाँ पे लिखेंगे यूजर, और यहाँ पे हमारे यूजर वाले कंपोनेंट को हम लोग रजिस्टर कर लेंगे इस तरीके से, ठीक। सो अब एक बार के लिए हम लोग आउटपुट चेक कर लेते हैं यहाँ पे आके, तो देखो यहाँ पे आ, पीटर, ब्रूस और अनिल आ गया, ये तीनों तीनों Child Component से आ रहे हैं। तो पहले अगर हम लोग एक प्रोप्स पास करके देखेंगे तो किस तरीके से पास करते हैं, तो उसके लिए हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पे मैं एक डाटा लेता हूँ, लेट से कि मैंने यहाँ पे पास कर दिया डेटा, और डेटा को मैं यहाँ पे पास कर सकता हूँ, लेट से सम डेटा, मैंने एक बेसिक टेक्स्ट पास कर दिया, ठीक है। अब मैं अगर इसको डायरेक्टली यहाँ पे आके यूज करने की कोशिश करता हूँ, लेट से मैं यहाँ पे आके इसको डायरेक्टली यूज करता हूँ, यहाँ पे आता हूँ और मैंने यहाँ पे लिख दिया डेटा, तो आप यहाँ पे आओगे और आ, आपको यहाँ पे डायरेक्टली डाटा लिखा हुआ मिल गया इस तरीके से, ठीक है, बिकॉज यहाँ पे कुछ ऐसा डाटा नाम से हमने कुछ डिफाइन वगैरह करा है नहीं, बट हमने यहाँ से पास तो करा है, ठीक है। सो अब इसका क्या कर सकते हैं हम, सबसे पहले इसका डिफाइन टाइप करेंगे, तो टाइप डिफाइन करेंगे, तो आपको यहाँ पे यूज करना है प्रॉप्स। प्रॉप्स के अंदर हम लोग यहाँ पे लिखेंगे, वैसे ये पार्ट उसका पार्ट नहीं है नॉन प्रॉप का, बट मैं डिफरेंस भी तो आपको बता पाऊँ, तभी तो आप अच्छे से समझ पाओगे उसको, राइट। और मैं यहाँ पे लिख देता हूँ अभी के लिए स्ट्रिंग, ठीक है। अब वापस आते हैं हमारे पास, सबसे पहले इसको एड को रिजोल्व करते हैं हम लोग। अब हमारे पास आ गया सम डाटा, परफेक्ट है, ठीक है, सम डाटा मिल गया आपको, तो ये परफेक्टली काम कर रहा है। ये तो गया Props Data. अब Non Props Data क्या होता है, लेट्स से कि मैं यहाँ पे एक आईडी पास कर देता हूँ, ठीक है, और आईडी पे मैं यहाँ पे लिख देता हूँ यूजर सीएमपी, ठीक है, लिख दिया मैंने। अब मैं अगर इसको बिना ऐसे ही डायरेक्टली गेट करना चाहता हूँ, यहाँ पे आ, मैं देखना चाहता हूँ कि मेरे कुछ कंपोनेंट के ऊपर आईडी वाईडी आई है कि नहीं आई है, तो वो मैं कैसे देख सकता हूँ, बस इसको यहाँ पे डिफाइन मत करो। और आप यहाँ पे क्या चेक करोगे, डायरेक्टली आओगे और यहाँ पे आप लोग देखोगे कि जो हमारे डिव है ना, इस डिव की आईडी यहाँ पे यूजर सीएमपी बन गई है। ये कहाँ से आ गई, पहले तो नहीं आ रही थी। और एक चीज आपने और नोटिस करी यहाँ पे देखो, बस यूजर आईडी आ गई है, बट जो हमने डेटा पास करा था वो डेटा नहीं आया है, बिकॉज हमने पास में साथ में डेटा भी तो करा था, डेटा नहीं आया। अब आप बोलोगे ठीक है आईडी हो सकता है बिकॉज आईडी अलग से नहीं होगा। अगर मैं यहाँ पे एक्स वाई जी कर दूँ ना, एक्स वाई जी करता हूँ मैं यहाँ पे, और अब आता हूँ वापस, तो ये भी दिख गया। तो यहाँ पे डेटा क्यों नहीं दिखा हमें, जैसे कि बिकॉज हमने डेटा ही पास कर रखा है, यहाँ पे डेटा क्यों नहीं दिखा, बिकॉज इसको हमने एज अ प्रोप्स एक्सेप्ट करा है यहाँ पे, एज अ प्रोप्स एक्सेप्ट करा है यहाँ पे, इसीलिए हमें ये चीज नहीं दिखी है, राइट। अभी के लिए मैं इसको हटा देता हूँ।
अच्छा, तो आप लोग बोलोगे ठीक है कि अभी के लिए हमने एक डिव लिया हुआ है तो आ गया। अब तीन एलिमेंट्स हैं इसके अंदर, अगर मैं यहाँ पे डिव हटा दूं तो ये कौन से एलिमेंट के साथ में अटैच होगा? टेक्निकली ये किसी के साथ भी अटैच नहीं होगा अगर मैं डिव हटा दूं ना यहाँ से, बिकॉज ये इसका रैपर है। अब मैं आता हूँ वापस से यहाँ पे, अब देखो तीनों के तीनों, अब किसी के साथ भी एक्स वाई जी, या फिर अगर मैं यहाँ पे वापस से आईडी लिख दूं ना, आईडी किसी के साथ भी अटैच नहीं है। क्यों नहीं है? बिकॉज ये किसी का एटलीस्ट एक से एक पेरेंट होना जरूरी है। तो क्या अगर हमारे पास किसी का एक पेरेंट नहीं है इसके अंदर, जैसे कि हमारे यहाँ पे तीन एच वन टैग्स हैं, तो कभी नहीं आ सकता। आ सकता है, उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, किसी भी टैग के साथ में आपको यहाँ पे लिखना पड़ेगा वी बाइंड, और वी बाइंड के साथ में आप लोग क्या कर दोगे, dollar A T T R S, attributes बोलते हैं इसको, या फिर एड्रेस बोल सकते हो, ठीक है। अब जे देखो जिस भी आईडी के साथ हमने लगाया उसके साथ में ये आ गया। अगर मैं इसको उठा के यहां से मैं सबसे लास्ट वाले के साथ में कर दूं ना, तो ये सबसे लास्ट वाले के साथ भी बाइंड हो जाएगा। अब लास्ट वाले पे आ गया। अब एक और क्वेश्चन हो सकता है कि अच्छा मैंने ये कर दिया, अगर मैं अब एक यहाँ पे डिव भी ले लूं इस तरीके से, इसको क्लोज कर दूं, और ये एक Interview Question बनेगा बेसिकली। मैंने डिव भी ले लिया और अंदर वाले बी बाइंड की करे तो, तो, तो क्या होने वाला है, तो ये दोनों के साथ ही आईडी ऐड कर देगा। अपने जो रूट कंपोनेंट है उसके साथ भी इसने आईडी ऐड कर दी, यहाँ पे देख सकते हो आप, और जो चाइल्ड है जिसके हमने यहाँ पे अटैच कर रखा है इसके साथ भी कर दी। तो अगर आप रूट के साथ में अगर आपको हटाना हो तो आप क्या कर सकते हो, उसके लिए आप लोग क्या करोगे, यहाँ पे एक प्रॉपर्टी होती है, उसको आप लिखोगे यहाँ पे इनहेरिट A T T R, और इसको कर दोगे false, A T T R S होता है बेसिकली, ठीक है। और इसको आप लोग कोमा लगा सकते हो। अब आते हैं वापस, सो यहाँ पे देखिए, just give me a moment, I think मैंने कुछ स्पेल वगैरह मिस्टेक कर दिया है। जी बिल्कुल, मैंने यहाँ पे इनहेरिट लिखना था और मैंने कुछ और ही लिख दिया था। अब देखो, अब ये इनके पेरेंट के ऊपर नहीं है, अब जिस चाइल्ड के ऊपर हमने डिफाइन करा है उसी के ऊपर आ गया, ठीक है। अच्छा, अब एक चीज़ अलग से कि क्या जो हमारे पास Non-Props है उसको प्रॉप्स भी बना सकते हैं? जी हाँ, बिल्कुल बना सकते हो। अगर आप लोग यहाँ पे आईडी लिख दोगे इस तरीके से, ठीक है, और अब आप देखोगे यहाँ पे आके वापस से यहाँ पे आ सकते हो। एक तो हमने यहाँ पे बाइंड कर रखी है, मैं यहाँ पे बाइंड तो बाद में हटाऊंगा, पहले मैं इसको हटा देता हूँ ताकि ये अपने पेरेंट के साथ में अटैच हो जाए। अब यहाँ पे आते हैं, तो अब देखो यहाँ पे डेटा आपको मिल गया बट आपको यहाँ पे आईडी नहीं मिली। अब मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे आ, डेटा भी लिख देता हूँ स्ट्रिंग, और अब आपको यहाँ पे दोनों ही नहीं मिलेंगे। यहाँ पे देखिए, ठीक है, अब क्यों नहीं मिले? बिकॉज दोनों को हमने Props Data बना दिया और एज अ प्रॉप्स हम इनको गेट कर सकते हैं। अगर इन प्रॉप्स के अंदर डिफाइन नहीं करेंगे तो वो as a A T T R add हो जाएंगे। सो ये डिफरेंस होता है basically. Thanks for watching this video. कुछ कंफ्यूजन है तो मेरे से पूछ सकते हो। चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलना। Bye bye, take care.